हेलो फ्रेंट्स दिस इस हर्विंदर सिंग एन वेलकम तो दे यूट्यूब चैनल लॉन विद हर्विंदर सर अते इस वीडियो विच आसी करांगे दोस्तो इस गलता त्यान रखो कि इस वीडियो विच आसी इस चैप्टर नो लाइन बाइन पड़ेया अते ना दी नाल पंजाबी विच भी एक्स्प्लेइन कीता है पर जे आप सारे ने साड़ेन लाइन बे लाइन रीडिंग ना करके सिरफ समरी पढ़नी है या कोशन अंसर्स करने हैं शॉर्ड कोशन अंसर अब्जेक्टिव कोशन लॉंग कोशन अंसर्स या हसन दे क्रेक्टर स्केच्च आथे नेरेटर दे क्रेक्टर स्केच्च ने सब्सक्राइब नहीं किता थे चैनलानों सब्सक्राइब जरूर करों ताकि नहीं है वीडियोस आप सारे नों समय से प्राथ हो सकना और शुरू कर देयां चैप्टर दना है हरसं सटेंश प्रॉलम ते इस राइटर है सुधा मूर्ति जी ते सब तो पहला लिख्या कि मिसेस सुधा मूर्ति इस टीचर सोशल वर्कर और फिलेंथ्रोफिस्ट ते फिलेंथ्रोफिस्ट की उन्दा जो मानव तादी सेवा करदा Her work speaks more than any words will. She is the spouse of humble Mr. Narayan Murthy, the founder of Infosys. The Infosys the founder Mr. Narayan Murthy diyo wife BOB. Her contribution towards family, company and world is immense. Her humbleness reflects in her writing. ते इस चेप्टर विच अनु एदसे गया है कि जो अपने पडाईनों या कामनों सीरियसली नहीं लेंदे ते उनना दा की हाल हुंदा है वो असी चेप्टर विच दिखांगे कि हसन दा की हाल हुया ओनली वर्किंग फॉर माक्स और मनी वी लीड वन नोवेर शी एक्स्पेंस इट विद क्विन्टिसेंशल इग्जांपल ओफर सुडेंट हसन वो उस्टो बंक ओ लॉट ओफर क्लास एते यह दसी है गया कि जए यह सी सिर्फ माक्स दे पिच्छे यहां पैसे दे पिच्छे जाईए ते यह सी किते भी नहीं पहुंच पावांगे ते इस दी जड़ी ग्जांपल है क्विन्टिसेंशल दा मतलब हुंदे पर्फेक्ट ग्जांपल ते यह अगल सानुक पर्फेक्ट एक्जांपल दे तुरू दसी गही है हसन दे एक्जांपल दे तुरू दसी गही है जो कि क्लासस नो बंक करदा सी ते यह उन चैप्टर बीच लिखिया फॉर मैनी एर्स नाओ ते यह लिखिया हुए कि मैं काफी साल नाँ तो पढ़ा रियां MC ये दे सुडेंट्स नो ते यह अथी लिखिया हुए मैं काफी सुडेंट्स नाल इंटरेक्ट किता पर हुँ सारे ते मनो याद नी हन पर किसे किसे दे बारे मनो याद है ते इस नोट बिकॉस थे वर अल ब्रिलियंट बट रादर बिकॉस नोट न बच्छ याद नी एं जडे पड़ाईविच ब्रिलियंट सान बट उनना विच्छ गलनां बाक्या नालों अलग सी in my first batch there was a very bright boy called hasan he was tall handsome with a very good memory he came from an effluent family where he was the only son they effluent the मतलब उन्द वेल्दी अमीर ते मेरे पहले बैच वेच वेच जदो में अमसी एदे स्टुडेंट्स नू पढाना शरू की ता कंपूर्टर साइंस पहले वार ते मेरे पहले पहले वेच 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 बहुत ही ब्राइट होण हार स्टुडेंट्स चीन जजद आ हासी गा थे आज़ी तोल भी सिगा लंबा भी सिगा हैंड़्सम भी ते उससी मेमरी भी बहुत वदिया सिगी ते वो एक अमीर फैमली तो आ हुं दा सिगा I normally take the first class of the day which is scheduled at 9 a.m. और the one after that at 10 a.m. I prefer this time as this is when students are fresh and very attentive ते सुधा मूर्ती जी लिख दे हन कि मैं generally first या second class लेंदे सी कि जो कि 9 वज़े शुरू हुं दे सी या 10 वज़े शुरू हुं दे सी ते उन्ननों at time मैं समा क्यों पसंसे क्योंकि ते दोसो आय अलसो बिलीव मेरा भी आयी मन्ना कि जड़ा स्वेर्दा टायमाइट इस वरी गूद पर टीचिंग वन्स इन वाइल असन वुद तॉन अप पर्टिकुलर्ले इफ देर वस अ क्लास्स ताय्प अर्डिकुलार श्यार वुद आपका बाइल मेरा पक्यार कुलर्ड अपर लिए इस अक्यों क्रटिकुले अच्छे कूद अ जित और सोग्या जंड ते जनरली कंदू हम आंदा क्लास्टस ते इग्शामिनशन पर अपो क्लास गरा ने दिन क्ला सांट इस तरह रिक्वेस्ट करदा मैं हमनों कि मैं मेरी अटेंडेंस पूरी कर देओ टीचर होण काफी काइंड हाटेड टीचर है सुधा मैं ते उनना वास से मना करना भी मुश्किल हो जानदा ते कई वारी सुधा मैं मैं अपसेट हो जानदे थे हो कहनदे कि नहीं में तोन्हों ड्स् Sut You 10 अप यजये सगसधी अद्हिकलर टौरी नहीं कर दिसीपलेन हशेटा है क्लास वेच सफ़ी तोस्तो फानल इग्जामेशन वेच्ट्रेंड एक पाटिकुलर एटेंडेंस होनी चाहिए बर हसं ढन् franchise कर टैस करके ओँ अपनी टीचर नू utiliser कर दा सीगा मेरी इस हुमन तो फॉर्गेविस डिवाइन यू हैव अनली टॉट अस दिस थे हसन सुधा जी नू माफी मंग दे हुए कंदा कि मैडम मिनू माफ कर दे हो ते अगले समस्टर तो है मैं तोड़ी क्लासे से रेगुलरली लगाया करांगा कि तुसी मिनू माफ नहीं कर सकते जड़ा बंदा हुई करतियां करदा पर जड़े डिवाइन लोग उन्देने जड़े परमात्मा वरगया लोग उन्देने ओ माफ कर देन देने ति फेर हो मैडम नू कंदा कि तुसी ही सन हुए अगल सिखाई है आई कुद नो रिमें एंग्री फॉर लॉंग टीचर्स दो गैट इंपोर्टेंट टू कि ज्यादा से में तक गुस्य विच नहीं रहा सकते भी टीचर्स भी अपसेट हो जांदे विए उन्ना सुडेंट्स तो जड़े रेगुलर नहीं हुंदे पर जदो टीचर्स हुए पता लगदा कि अटेंडेंट्स करके जड़ा बच्चा फाइनल व अटेंडेंट्स नू पूरा कर दिन दे सी एस ही वोज वेरी ब्राइट हसन वोड इन्विरियबली इन्विरियबली दा मतलब हुंदे ओल्वेस याट फर्स्ट क्लास इन्दा एक्जाम फर्स्ट क्लास मतलब की 60 परसेंट तो जादा फर्स्ट इवीजन उस दी आंदे सी होएवर पिफूर दे एक्जाम स्टार्टे एवरी समेस्टर दिस ट्रामा वेड हसन वोड भी रिपेटेड हर समेस्टर तो पहला हुसा है यहाल उंदा सी गाल जो तो पेपर आणवाल है तो मेडम को जाएगा कहेगा कि मेरे अटेंडेंस पूरी कर दियो ते हसन दा ड्राम अस्टेंडेंस पूरी कर दिन्द सी इच टाइम हसन वोड प्रोमिस दो इंप्रोव इस अटेंडेंस रिकोर्ड एंद फॉर वन वीक वोड अल ख्लासे जैन दा सेम ओल्ड स्टोरी वोड फॉलो ते हसन ने प्रोमिस कर दिन्दा भी अग्य तो मैं रेगुलर ली क्लासे पड़ उस्तों बाद सेम ओल स्टोरी वोड फॉलो व्यों क्लासा मिस करन लगदा इच टाइम ही एड़ डिफरेंट रीजन फॉर इस एप्सेंस वी जदो एप्सेंट हुंदा से क्लास विच्टे हर वरियों कोई अलगी बहनना लगांदा सी अनफॉचुनेटली दे ओल्व करना सुधार जी वी उस तों परिशान होगे टायड होगे ते उस दे पेरेंट्स नो बुला ला ले युवर सथेंस ब्राइट बॉइ फिर्ट वॉय ही उन्हें ने उससा पेरेंट्स नो क्या कि ओ और केंट नियां ए ऐरोगेंट दर थे भी उत ते ऊस्थियां थे कोई complaints निया but he is in discipline पर वो discipline विच निया if only he came to class regularly and attend the lab I am sure he can get a rank फिर सुदा जी ने उसे parents नो क्या कि जो classes regularly लगाए ते लेब दर थे computer lab ते computer lab which did a practical हो भी लगाए ता हो रहा है कि top position ते आ सकते class विच आया fair to convince भी मैं हसन नो काफी समझाया पर उसने मेरी गल ना मननी I will be happy if you could look into the matter more seriously because this is going to affect his life I said to them फिर सुदा जी ने उसे parents नो क्या कि तुसी इस विच दिखो ते हसन ते अटेंडेंस हसन नो को भी regularly classes attend करे निते उसी लाइफ एफेक्ट होजेगी ते हसन दा फादर हो काफी बीजी रंदा सी ते उसने टीचर दी गलनू सुदाजी दी गलनू ते हसन दी माने सारी कल दसी ते उसने मैं नो क्या सुदा मैं नो क्या कि मैं मैं ऐजा मदर हो गई हैं ते हसन ने मेरी ते बिल्कुल भी गल नहीं सुदा ते पुरी पुरी रात हो गाने सुदा ते चैटिंग विद फ्रेंड्स अपने दोस्ता देनाल चैटिंग करदा ते या न उस समें दी गल्ला जदो याहू चैट मैसेजे सुन्दे सिगे ते उक्थे न चैट रूमस बढ़े उंदा सिग तो इसी बारवर ओई गल क्यों कह रहे हूं दा मीटिंग एंड़ेंट इन आर्गुमेंट बिविन इस पेरेंट्स इस फादर सेट यू और दा मदर इट इस यूर दूटी तो करेक्ट हीम यू शुट स्पेंड मोर ताइम विद हीम आयम सो बीजी यू है फेल्ट ते पेरे इस मदर सेट यू आर्द इस डिफिकल तो कंट्रोल बोईस यू थीम मैं तो मैं अर्निंग मनी इस नॉट दा उनली थिंग इन लाइफ उसी माने कह तू उस दा बाप है तू दा पिता है ते जड़ें मुंडिया नू कंट्रोल करना बहुत मुशकल हुंदा तू उस नल मैं तू मैं ना गल कर जिंदिगी विट सब कुछ सिरफ पैसा कमाना ही नहीं हुंदा इस कॉंटिनूट फॉर वाइल और मिटिंग इंड़ फूटलेसली थे एक कुछ समय उन पेरेंट सी आर्गूमेंट सेली थे मिटिंग फूटलेसली बिना किसी सिट्टे तो बिना किसी कॉर्स ऐस यूजवल इन फर्स्ट क्लास ही वाजन नाइस बॉय ही केम एंड थैंक्ट मी ते हसन ने ऐसे तरह अपना कोर्स है पूरा कर ला आते उजी फर्स्ट क्लास आई मींस कि उजी सट परसेंट तो ज्यादा नंबर आए ते मैं ने लिखिया सुधा मूर्ती जी ने ल ते हसन ने अपनी टीचर नों किया कि मैंनो तेन साल तुसी पढ़ाया उससे लिए तोड़ा बहुत बहुत थैंक्यू ते तोड़ा बहुत ही काइंड हाट ने एक दिल है ते तोड़े करके मेरी टेंडांस है पूरी होगी ते हर टीचर नो तोड़े वांगी होना चाहिदा ते टीचर ने क्या है कि जे रब चाहिए असी फेर मिलांगे ते मैं हसन नो काफी समय तक मिली नहीं ते उससे बारे में सब कुछ पुल गई येर्स पास्ट कई साल बीथ गए I taught many students, मैं काफी students नो फटाया Some of them became very good human beings, some became famous, some became rich and some remained ordinary ते कुछ students से बहुत वदिया human beings, बहुत वदिया इंसान बन गए ते कुछ famous होगे, ते कुछ कमीर होगे, ते कुछ ordinary ही रहागे वी अपनी life हे ज़्यादा कुछ ना कर पाए As far as I was concerned, they were like my children पर सुधार जी ली जड़े उनादे students हीगे, उनादे अपने बच्चेया मांग सन Some remember me still and send invitation to weddings, naming ceremonies, house warmings, etc If I am in town, I definitely try and attend Because for me, their immense love is my strength ते हुन बच्चेया नो भी उस्टे टीचर सुधार जी याद सन ते हुन कई बच्चे इंविटेशन से अपने व्यावास व्यादी इंविटेशन या naming ceremonies ते ज़ो बच्चेया ना रख्या जांदा है house warmings, ज़ो करदा मूरत हुनदा है ग्रया परवेश हुनदा है ते उस्टे इंविटेशन दिन दे सीगें अपने functions दे इंवाइड करदे सन ते सुधा जी याद कोशिश करदे सन कि जदो शहर वे चांता अटेंड करन वन मंडे मौनिंग, मैं सेकेटरी तोल मी सब्सक्राइब करने से नाट करने सब्सक्राइब करने एक जड़ा परसनों लेटस्टे परवेश हुन है जिन्नादा उन्नानाने अनन्सवर चरी सेगा डिद्रसेड़नों मिलनाड टाइम भी नी जिए एका टेड़नानों किकेसे हो का किसे होनाने मिलने ड़ी समा नहीं बट माई सЕटरी जोंगी मिलने अंट्रीस कीजाजेप धर आंड करें अक्युक्की अन न्नाडा सवड enorm mine तो शीए नोट बी अनेबल टू से नो टू हिम ते उन सेकेटरी नो भी पता से गावी सुधा जी इस ऑल्सो फॉंड अफर सुडेंट्स भी उसन सुधा जी नो भी अपने सुडेंट्स नाल काफी प्यार है ते यह सकर क्यों हसन नू ना नहीं कर पाई सेकेटरी इन डैट केस सुधा जी ने सेकेटरी नो क्या भी फिर उसनों क्यादा हुवी दो वजे हो मिन्नों मिल सकता है इन दा अफ्टनून अ मैन ऑफ्टी फाइब यर्स प्लंप प्लंप दार तुदन थोड़ा जा फैट मुटा विदे बाल्ड हैट थोड़ा जा गंजा भी उस्ते सिर्थे वा विद दा सौफ्ट्वेर ते हो सौफ्ट्वेर वेच रहा सिगा उस्ते हथ विच सौफ्ट्वेर दी सीडी सी आई कुड नौट प्लेसें दो ही सीम फैमिलियर थे सुधा जी ने उसनों पच्छानेया नी कि तुसी आपड़े वी नहीं पच्छानेया किव अपनी हरेक सुडेंट नों सारे सुडेंट किस तरह याद रख सकतेओं यह जद तुसी खिड़की तो देख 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 देखतां तुसी याद रह खिए है बाहर केगी है पर जदो तुसी बाहर तो देख दे हो थे तो नू एह नहीं पदा लग सगदा भी यो खिड़की देंदर की की है I liked his analogy, analogy दा मतलब है example and was sure he was my student because I often use this phrase in my class still I could not guess who he was madam I was the perpetual late comer of your class perpetual ता मतलब है हमेशा ही always कि मैं class विच हमेशा late आंदा से that's when the coin dropped फिर मैं उसनों पच्छान लया it's been a long time since I last met you I was very happy to see him ते सुधा जी उसनों देखे अपने सुडेंट नों देखे बहुत खुश होए madam I am fine and remember many of your lessons madam मैं बहुत वदिया हाँ ते मिननों तोड़े सारे पढ़ाए हुए पार्ट याद ने ते पर सुधा जी ने पूचया is it database management और C और पास कर विए computer languages ने जड़े की जड़े की MCA सुडेंट्स नों पढ़ाए जा रे सन नन ओफ दो सॉफ्वेर मैडम आई रिमेंबर दा मॉरल लेसंस मैंनों सॉफ्वेर वाले लेसंस नी मैंनों ते तोड़े मॉरल लेसंस भी तेड़ी तुसी साननों नातिक सिख्या दिते सी कि वह मैंनों सारी याद है आई डिड़ेट नो वट मॉरल लेसंस आई टॉट दो आई डू टेल सम स्टोरीस दूरिंग माई लेक्चर्स ओन कंप्यूटर सॉफ्ट्वेर ते सुधा जी या लिख दे हैं कि मैंनों ते यह नी पता है भी मैं केड़े नैतिक सिख्या दिती है केड़े मॉरल लेसं में दिते हैं पर हां मिननों जरूर पता है कि जदो मैं कंप्यूटर सॉफ्वेर दे पढ़ाई करांदी सी ता मैं अपने स्टूनेंट्स नों कुछ कहाणियां से अंदस्या कर दी सी हसन अचकल तुसी की कर रहे हो नाव इस फेस बीकेम लिटल पेल हुन उसदा फेस थोड़ा पीला पाय गया हुन उसदा फेस पीला एस करके पाया पेल एस करके हो गया क्योंकि अपनी लाइफ व परन तो बाद भी हो इस सिरफ एक सेल्स में नहीं है जो डोर टो डोर जाके सॉफ्ट्विर वेच रहा ते अपनी लाइफ वी जो सक्सेस्फुल नहीं है कामयाब नहीं है ते ऐस करके उस दा फेस हो पीला पाय गया मैडम आयम सेलिंग इस सॉफ्ट्विर विच इस उसफु वेच रहे हैं जो कि मैस फिजिक सथे कमिस्ट्री प्रावन दे काम आंदा है ते टीचर सथे स्टूडेंट्स दोहां ले बोथ हेल्पफुल है ते जड़ी फाउंडेशन है फाउंडेशन के इन्फोसिस फाउंडेशन है वो एक नोन प्रोफित और्गनाइजेशन है तो उ आई स्कूल लेवल ते एजुकेशन विच बोथ हेल्प कर दिया ते तो अडे जड़ा सॉफवेर तोडे काम आँदा तोडे इंटरस्ट दा हो सगदा हसन वाट दिच यू दू दो फो उन्ने साल के किता है यू अई निव औल हिस लासमेट बाइशन बाइशन इन वर इन व ते अचान हो सुधा जी नों पता से गाँ उस बैच देड़े भी स्टूडेंट्स ने हो हाई पोजीशन स्विच मीनस के कम्पनियां विच हाज सौफवेर ती कंपनियां विच सौफवेर इंटरस्ट रे विच हाई पोजीशन स्विच हन ते अचन भी ब्राइट सिगा मैडम यूनों आए वस वेरी एर्यागुलर इन कॉलेज निमेडम तो नो पता है मैं कॉलेज इच बहुत ही रेगुलर सिगा दे सेम एबट कॉंटिनीव इवन अफ्टर माइग रेजुएशन ते ग्रेजुएशन करन तो बाद भी मिरी आदता है जारी रही हैं आई वो नोट बॉदर फिर भी मैं परवानी किती आई टुक हर फॉर ग्रेंटेड ते हसन ने सुच्छा भी मेरी माधत है कम में रोज रोज कहना अफ्टर ए लॉट प्रेशर फ्रॉम मैं पेरेंट्स आई टुक अपा जॉब हुन उससे पेरेंट्स भी प्रेशर पारे से गे विए तो पर आई पूरी कर ले हुँ जॉब कर ले ते हसन ने जॉब भी लली बट आई कॉंटेनियोट विद विद दे सेम हैबिट्स आप गॉइंट्स अपॉइट्मेंट्स और नोट बिंग रिस्पॉंसिबल ना लेनी हुन उसको नॉलेज भी निया नॉलेज क्यों निया इन कॉलेज आई हार्ली स्टेड की कॉलेज विच्टेव पड़े आई नहीं गेटिंग फर्सक्लास इन दा एक्जामिनेशन इस नॉट एन इंडेक्स ओफ दामाउंट आफ नॉलेज वन हैस हुन जर दो पेपर विच मा इंपॉर्ड़ें नियुक्त कर लंदा से पड़ें नहीं पर्दे नहीं सिकाट डेटेल विच और आई अल्वेस थोट्ट आइकुड समॉव मेंक एट लेटर मैं सोच रहा है कि बाद विचा कमें कर लेंगा बट विदाउट प्रपर नॉलेज इस डिफिकल तो वर्क पर न मॉलेज तो बिना कम करना भी उख है I always laughed at all those people who were hard workers थे जड़े बच्चे hard worker हुंदे सिगे जड़ी महनत कर दे सिगे पड़ाई कर दे सिगे तो मैं उन्ना थे हस्दा सिगा I used to make fun of them and call them nerds ते मैं उन्ना थे मैं उन्ना थे मखाल उट हुट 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 टोड़े दोस नर्ड्स है बिकम मिलियनेर्स ते अज बढ़न वाले बच्चे मिलियनेर बन गे नोबड़ी लाइक में माई ओफिस विछ विछ वी मननों कोई पसंद नहीं कर दा सिगा क्योंकि मेरी आतना ख्राब संद नो एंप्लाइर वोट कीप सच अन एंप्लॉई अन लॉस्ट वटेवर जॉब आ टुक अप ते होण कोई भी जड़ा एंप्लॉईरो अज यहां इर्रिस्पॉंसिबल बंदेनू ते रखने नहीं चांदा ते जो भी उसने जॉब मिली ते उसनों कट देता गया इन मई फ्रस्ट्रेशन वी फ्रस्ट्रेशन वेचा के आई श्रॉटेड के लिड़ा करन लग गया अइट ऊफिस एस वेल और की कर विच भी मैं लड़ा ना जिगा ते आफिस वी नई फिगा पक्रीद बिच भी तौन सदेन आल ना रहा ही वे उसे पिता जी ने उसनों काफी फ्रीडम दिती ही पड़ो चंगिया आजता ना सिख पाया मैं स्टेट टोड़े इस रिजल्ट आप माई ओन है वे अपने कारणी है कि उससा जड़ा रिस्पॉंसिबल है मैं आप यहांते में अपनी माडियां आगता कारणी आज मेरी जड़ी पुजीशन है कि मैं लाइफ विट सक्सेस्फुल नहीं है ते सुधा जी लिख देन की शी इस फीलिंग सॉरी भी उनननो भी बहुत दुख्या हसन नो देखके भी हो इंटेलिजेंट ते सिगा बिना पड़ी साट परसेंट तो जादा नंबर ले आंदा सिगा ते उज़ा निच्चर भी गुट सिगा पर अपने लाइफ वेच्चा सक्सेस्फुल ना हो पाया वी हसन तेन्नो तेरी गलतियां दा पता है ते तू इंप्रूव करके अपने ली बैटर लाइफ बना सक्दा सिगा पर तू उन्हें भी स्टार्ट कर सदे किसे भी उमर भी चेड़ा स्टार्ट है कित्ता जा सक्दा है तू डिसपोइंटेड ना हो तू दास या निराश ना हो तू एक छोटी जी जंग एक बैटल जरूर हार गया है पर हले वी तू यू कन स्टिल विन दा वर्ग भी तू हले वी जड़ी जंग है वड़ी लडाईय हो जित सगदा है मैडम, old habits die hard, मैडम जड़ी या पुराणी आधता हुं दिया नो मुश्किल ना ली जंदियान बट हसन, it is possible to change your habits, there is nothing which is impossible, you only require willpower, you are yourself not aware of all your potential, please remember, when elders say something, they do so because they want you to lead a better life than them, excellence does not come by accident but by practice ते अत्य सुदा जी ने हसन नो motivate किता है, किस तरह मोड़ी motivate किता है भी हसन, होन भी तो अपनी habits नो change कर सकता है, होन भी तो अपनी आधता है उसनो बदल सकता है, कुछ भी impossible नहीं है, कुछ भी ना मुंकिन नहीं है, ते तो नो बस willpower चाहिती है, ते फिर उन्हान ने क्या है ते अपनी पोटेंचल दा अपनी काबलियत दा पता ही नहीं है, ते हसन इस गल्दा त्यान रखना कि जदो वड़े कुछ केंदेने, वो एस कर केंदेने, वी तुसी उन्ना तो भी वदिया लाईफ है और जी सको, ते एक्सिलेंस है, जड़ी perfection है, हो एक्सिडेंटली नहीं ते हसन ने किया, कि हाँ मैं मैं पूरी कोशिश करांगा, I will try my best, ते हसन उन्चान ली वी उठ गया, I have not met हसन since that day, I hope to bump into him unexpectedly once again and this time find him happy and successful, कि उस सो बात मैं हसन नूं कदे मिली नहीं, ते मिलनू हले वी उमीद है, एक हूप है, एक उमीद है कि हसन नूं मैं कदे टक्रांगी unexpectedly, ते इस टाइम जदो मैं उस तो मिलांगी, वो happy भी होएगा, अपने life is ते successful भी होएगा, ते दोस्तों, ऐसे कि line to line explanation and translation, तो अटे चैप्टर दी जिसना है, हसन's attendance problem, ते मिननूं पूरी उमीद ही नहीं, यकीन भी है, कि यह वीडियो आप सा और चैप्टर बहुत ही चंगी तरह समझ आ गया हुएगा, ते इस चैप्टर तो साननो की सिख्या मिल दी है, ते इस चैप्टर तो साननो अई सिख्या मिल दी है, विस आननो अपनी classes regularly attend करनियां है, ते यह सी proper knowledge है फिर गेन नी कर पाँआगे, ऐस करके साननो hard working भी होना चा ये दिया हन। दोस्तो ऐसे का तोड़ पार्ट हसन्स अतेंदीन्स प्लावलम है अगले वीडियो विच अशी इसदे कोस्चन करांगे कोश्चन अंसर एच से शौट कोश्चन अंसर लनक टोषेंच वाइट माइन मर्प्स रांगे अधे objective questions करांगे ते उन्ना वीडियोस जे लिंक असी थले description box वेच भी आड़ करदांगे ते पाट दी पूरी तरह ते आरी ली आप सारे विद्यारती उन्ना वीडियोस नूँ जरूर देखना ते आप सारे नूँ या पाट की हुझे या लग गया सड़ी या कोशिश की आप सारे नूँ कोश्चन अन्सुडवाली वीडियो देनाल हुण देव अपने अध्यापक सर्दार हर्विंदर सिंग नूँ इजाज़त चाथ स्रीयकाम